रवी तुम ऐसे बीच में छोड़के क्यूं चले आए अगर सफर पूरा नहीं कर सकते तो हमें उस सफर को शुरू नहीं करना चाहिए तुम मुझसे नाराज हो गए हो कि मैंने तुम्हें लेके छूट बोला बिल्कुल नहीं बस जूट नहीं बोलना चाहिए था देखो धरीनी तुम इतनी अमीर हो इसलिए मैंने तुमसे प्यार नहीं किया है प्यार मैंने तुम्हें बिना देखे किया है क्योंकि तुम्हारी सोच अच्छी है पता नि मैं तुमसे यह सब क्यों चाहरा हूं तुम्हे देखने के लिए तुमसे बात करने के लिए एक antibiotiten तekiया त लेकिन जब मुखा में तह था तो बात ही नहीं कर पाता था तु मने सामने से मुझसे फ्रेंडशिप की पता है पूरे महीने चाई पिता नहों तिन सो रुपे होता है और तुम मुझे कहा ले गए थी वो जगा का नाम क्या था वो स्टार्बक्स वहाँ ये कॉफी तीन सो रुपे पागल है क्या मैं हैर कटिंग भी ना पचास रुपे में करवाता हूँ और तुम्हारे पालर वाले तीन अज़र लेते हैं मुझे लगा ये सिर्फ कीमत का फार्क है लेकिन ये हैसियत का फार्क था रवीद अरहसल मैं सबको ये बताना चाहती थी कि हाँ वो तुम्हारी मजबूरी थी जानता हूँ मैंने बीटे किया ये जानने के बाद ही तुम मेरे करीब आई थी धरिनी मैंने ही नोटिस नहीं किया करेक्ट तुम्हे फोन गिफ्ट किया ना तो बहुत अच्छी फीलिंग आई थी स्टेंडर्ड वही तो वही तो नहीं समझ पाया शर्ट गिफ्ट देकर तुमने कहा कि पहन क्या ना तो मुझे लगा तुम्हारा प्यार है लेकिन ये इन लोगों के बीच अच्छा दिखने के लिए था ना ये क्या कह रहे हो रवी तुम पागल हो गए हो क्या दरिनी अफसोस तो बस इस बात का है कि तुम भी औरो जैसे ही निकली तुम्हारी नजर में न्यूजपेपर बाटना गलत नहीं है पर बिलो स्टैंडर्ड है तुम्हारा स्टैंडर्ड ही अलग है ना यह की चीज़ इंपोर्टन्ट है आदमी का बैग्राउंड कितना इंप्रसिव कितना चमक दमक वाला और लेकन इंसान कैसा भी हो चलता है इस दुनिया को छोड़कर तुम मेरे साथ नहीं रह पा होगी रवी तुम जानते भी हो तुम क्या कह रहे हो तुम है नहीं मैं खुद को जज़ कर रहा हूँ मैं सोचने लगा था कि हम दोनों की दुनिया भी एक हो सकती है मैंने सोच भी कैसे लिया है रवी